Welcome to the Bookshow what's behind the covers. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अपनी किताब poverty and un British rule in India के बारे में, जो कि Dadabhai Naoroji ने लिखी है। Unofficial brand ambassador of India कहे जाने वाले Dadabhai Naoroji का जन्म 4 सितंबर 1825 में हुआ। इन्हें grand old man of India भी कहा जाता है। एक भारतीय पारसी विद्वान, व्यापारी व राजनीतिज्ञ थे, जो संसद के लिबरल पार्टी के सदस्य थे। यूनाइटेड किंगडम ऑफ हाउस में अठारह सौ बानवे और अठारह सौ पचानवे के बीच में। यह पहले व्यक्ति थे जिन्होंने भारत की राष्ट्रीय प्रति व्यक्ति आय का अनुमान व आकलन किया ब्रिटिश शासनकाल के दौरान। इन्होंने पहला प्रयास किया अठारह सौ सड़सठ से अठारह सौ अड़सठ के मध्य। इन्होंने पहले कृषि उत्पाद के मूल्य का आकलन करके फिर एक निश्चित गैर प्रतिशत को गैर कृषि उत्पादन के रूप में जोड़कर राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया। यह एक राष्ट्रवादी और भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति के प्रमुख आलोचक थे। इन्हें इनकी प्रतिकूल राय के लिए व्यापक रूप में जाना जाता है। इनकी किताब का प्रथम संस्करण सन 1901 में प्रकाशित हुआ। हम इस किताब के कुछ कंटेंट्स व इंट्रोडक्शन पर नज़र डालेंगे। इसमें कलकत्ता सांख्यिकी कमेटी, उत्तर पश्चिम प्रोविंस, इनकम पर हेड, औसत मूल्य, लोकल उत्पाद मूल्यों में वृद्धि, ब्रिटिश शासन में बीमारियाँ, non fulfilment of solemn promises के बारे में बताया गया है। Not true free trade, elements of drain, मूल्य वृद्धि के कारण, wages, export of bullion, British हमारे यहाँ से कच्चा माल ले जाकर उत्पाद बनाते, उन्हें किस प्रकार हमारे यहाँ फिर बेचते। उन्होंने भारत को एक बाज़ार के रूप में ही देखा। जो ब्रिटिश हमेशा राइट्स एंड रूल के बारे में बात करते, दरअसल उनकी नीति भारत में सिर्फ एक शोषण की थी, जिसमें नकदी फसलों का उत्पादन, खाद्य भंडारण का ना होना, जिसमें अकाल के समय आबादी का मारे जाना, यहाँ के उद्योगों, दस्तकारी, शिल्प उद्योग आदि का अंत और खर्चों व वेज का वहन भारत के पैसे से युद्ध व नीति में इस्तेमाल करना। वैसे तो भारतीय भारत में रेलवे को वरदान कहा जाता है, जबकि उनके उनकी इसके पीछे की नीति बहुत ही दोषपूर्ण थी। उनकी नीति कच्चे माल की ढुलाई को आसान बनाना, नए बंदरगाहों का निर्माण करना ताकि भारत में और अच्छे से इसे लूटा जा सके और यहाँ का शोषण किया जा सके। और इस तरह उन्होंने भारत की अर्थव्यवस्था को किस प्रकार लूटा, Dadabhai Naoroji ने बताया है। Dadabhai Naoroji के अनुसार इन्होंने पहली बार भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन किया, जो कि सन अठारह सौ सड़सठ से अठारह सौ अड़सठ के मध्य भारत की कुल राष्ट्रीय आय 340 करोड़ रुपए थी, जिसमें प्रति व्यक्ति आय केवल 20 रुपये वार्षिक थी, जो कि बाद में 1923 में 12 रुपये प्रतिवार्षिक रह गई। इस प्रकार इस किताब में उन्होंने ब्रिटिश की आर्थिक नीतियों का खंडन व आलोचन, किस प्रकार उन्होंने भारत की को औपनिवेशिक अपने फ़ायदे के लिए औपनिवेशिक नीति के तहत लूटा बताया गया है। Thank you very much. अगर आपको पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें।